हरियाणा से कांग्रेस के राज्यसभा सांसद Deepender Singh Hooda ने BJP सरकार पर फिर हमला बोला है। हुड्डा ने केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के 3D वाले बयान पर पलटवार किया है। हुड्डा ने BJP सरकार को 4D सरकार बताते हुए उसकी डेफिनेशन भी बताई है। दीपेंद्र हुड्डा के अनुसार पहले डी का अर्थ डिवाइड एंड रूल, भाई को भाई से लड़वाओ बताया, जबकि दूसरे डी का अर्थ धोखा यानी डिसीव, वादा करो और धोखा दो बताया। उन्होंने कहा कि BJP ने इक्यावन सौ रुपए पेंशन, हर साल दो करोड़ नौकरी, किसानों की दुगुनी आमदनी, महंगाई कम, अच्छे दिन के वादे कर धोखा दिया है। सांसद हुड्डा ने तीसरे डी का अर्थ डाइवर्ट करना, मूल मुद्दों से ध्यान भटकाना बताया है, जबकि चौथे डी का अर्थ डकैती बताया है। उन्होंने कहा कि BJP सरकार जनता की जेब पर डकैती डाल रही है। रसोई गैस, पेट्रोल, डीजल पर टैक्स लुटा जा रहा है। आपको बता दें कि रविवार को सिरसा रैली में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने अपने संबोधन के दौरान भूपेंद्र सिंह हुड्डा के नेतृत्व वाली पूर्ववर्ती सरकार पर जमकर निशाना साधा था। उन्होंने कांग्रेस को 3D सरकार बताया था, जिसमें उन्होंने पहले डी का अर्थ दरबारी तो दूसरे डी का अर्थ दिल्ली के दामाद और तीसरे डी का अर्थ डीलर बताया था। उन्होंने कहा था कि हुड्डा सरकार इन्हीं तीनों डी के लिए समर्पित थी। जब मनोहर लाल खट्टर की सरकार आई तब उन्होंने इन तीनों डी को खत्म कर दिया। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा पर केवल रोहतक में विकास करवाने का आरोप भी लगाया। उन्होंने कहा कि हुड्डा का ध्यान केवल रोहतक के विकास पर ही केंद्रित था, जबकि मनोहर लाल खट्टर ने पूरे राज्य का विकास करवाया है।